हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में PRESENT CONTINUOUS TENSE का PASSIVE VOICE सीखने जा रहे हैं। PRESENT CONTINUOUS TENSE की पहचान क्या होती है? जो आपकी पहचान टेंस सीखते समय थी वही PASSIVE VOICE की भी पहचान होती है। जैसे कि PRESENT CONTINUOUS TENSE के वाक्य के अंत में काम के जारी रहने का समय नहीं दिया होता है कि कोई काम कब से हो रहा है। दूसरा नियम ये होता है पहचानने का कि इस काल के वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं शब्द आते हैं और इन्हीं से PRESENT CONTINUOUS TENSE का पता चलता है। ऐसे गेस कर लें कि जैसे प्रेजेंट हो और कोई चीज़ कंटिन्यू हो तो PRESENT CONTINUE हो गया। अब पैसिव में अगर हम रूल्स की बात करें तो रूल्स एकदम एक्टिव वॉइस से हट के होते हैं। अगर आपने अभी तक टेंस नहीं पढ़ा है तो टेंस चैनल पे जाकर के सबसे पहले पढ़ें और इसके बाद में आप PRESENT CONTINUOUS TENSE का PASSIVE VOICE पढ़ें। PASSIVE VOICE मतलब कर्मवाच्य। आइए बात करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस के रूल्स की। तो इस रूल्स को पढ़ने से पहले कुछ जो बेसिक रूल्स हैं PASSIVE VOICE के उनको सुन लेते हैं। PASSIVE VOICE उन्हीं वाक्यों का बनता है जिन वाक्यों में ट्रांजिटिव वर्ब का प्रयोग हुआ हो, मतलब सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ हो। जिन वाक्यों के अंत में, जिन वाक्यों में कर्म आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, उन्हीं का पैसिव बनेगा। दूसरा रूल ये होता है पैसिव का कि सब्जेक्ट के स्थान पर ऑब्जेक्ट चला आता है और ऑब्जेक्ट के स्थान पर सब्जेक्ट चला जाता है। जब सब्जेक्ट को हम ऑब्जेक्ट के स्थान पर ले जाएँगे तो उसके पहले प्रीपोजिशन, बाई या अन्य किसी का प्रयोग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो एक रूल होता है PASSIVE VOICE में, वो सभी टेंस में होगा कि PASSIVE VOICE में वर्ब की थर्ड फॉर्म का ही प्रयोग होगा। अब अफर्मेटिव रूल्स की बात करते हैं तो जैसे कि रूल नंबर वन है ही सी इट। इसका मतलब अगर ये पहले ऑब्जेक्ट था यानी कि हिम था या हर था या इट था और ये अब PASSIVE VOICE का सब्जेक्ट बन रहा है तो ही सी इट और सिंगुलर ऑब्जेक्ट के साथ, सिंगुलर सब्जेक्ट की बात नहीं हो रही है, सिंगुलर ऑब्जेक्ट के साथ क्या करेंगे, इज बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। अगला रूल ये कहता है कि यू बी दे और प्लूरल ऑब्जेक्ट कोई है, चाहे यू है, चाहे बी है, चाहे दे है या कोई प्लूरल ऑब्जेक्ट है, बहुवचन का कोई कर्म आपके PASSIVE VOICE का सब्जेक्ट बन रहा है तो आप आर बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे, इज बीइंग, आर बीइंग। और आई अगर आपका सब्जेक्ट बन रहा है, रूल नंबर थ्री ये कह रहा है, तो आई के साथ आई एम बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। यानी कि PASSIVE VOICE में सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे, प्लस क्या लिखेंगे, इज, एम, आर में से किसी एक को, प्लस बीइंग लिख लेंगे, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अगर आप शार्ट में लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं, object is am are plus being plus verb की third form plus by plus subject. अब आगे चलते हैं। नेगेटिव अगर होगा तो नेगेटिव सेंटेंस का हम पैसिव बनाते समय क्या करेंगे, जो हमारी सहायक क्रिया है, क्या सहायक क्रिया है, इज एम आर के पश्चात not being लिखेंगे। इज एम आर के पश्चात नॉट और फिर बीइंग लिख देंगे, ठीक है। और वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। इंट्रोगेटिव की बात कर लेते हैं। इंट्रोगेटिव में सबसे पहले ये होता है कि अगर वाक्य के आरंभ में क्या शब्द हो तो उसका अनुवाद इज एम आर से ही किया जाएगा और इज एम आर ऑब्जेक्ट से पहले लिखा जाएगा। ऑब्जेक्ट समझ रहे हैं ना, PASSIVE VOICE का जो ऑब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट के स्थान पे आएगा, तो ऑब्जेक्ट से पहले हम इज एम आर लिख लेंगे। इसके बाद हम फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे और इसके बाद बीइंग लिखेंगे। वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग होगा। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि अगर वाक्य के बीच में प्रश्नवाचक शब्द है तो सबसे पहले उनकी इंग्लिश लिखी जाती है, फिर सहायक क्रिया इज एम आर में से एक लिखा जाता है, फिर ऑब्जेक्ट लिखते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि जैसे है how many, how much, whose के साथ इनसे संबंधित नाउन्स पहले लिख लिए जाते हैं जब भी हम पैसिव इनका बनाएँगे। इंट्रोगेटिव का नया रूल्स है ये, प्रश्नवाचक शब्द अर्थात कौन ही यदि कर्ता का कार्य कर रहा है और उसकी पैसिव आपको बनानी है तो क्या करेंगे, उसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिख लेंगे, इसके बाद इज एम आर और ऑब्जेक्ट के अनुसार फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। इज एम आर कब लिखेंगे, ऑब्जेक्ट के अनुसार लिखेंगे ना, इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे बीइंग के साथ, बीइंग लगाना नहीं भूलिएगा। नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्रिया के अंत, क्रिया से पहले नाट का प्रयोग, नाट लगा देते हैं, नाट का प्रयोग करते हैं। अब वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना नहीं भूलिएगा, ये PASSIVE VOICE में भी अनिवार्य होता है और एक्टिव में। आइए कुछ वाक्यों का अभ्यास करते हैं। जैसे है मोहन एक पत्र लिख रहा है, तो ये एक्टिव वॉइस है। मोहन एक पत्र लिख रहा है, ये एक्टिव वॉइस है। यहाँ पर हम आपको एक्टिव वॉइस का रूल नहीं सिखाने जा रहे हैं, एक्टिव वॉइस को डायरेक्ट ट्रांसलेट कर देंगे, PASSIVE VOICE का रूल लिखा हुआ है उसको भी बताएँगे। तो क्या होगा, Mohan is writing a letter, Mohan एक पत्र लिख रहा है। पैसिव इसका क्या बनेगा, एक पत्र मोहन द्वारा लिखा जा रहा है। A letter is being written by Mohan, a letter is being written by Mohan. A letter object था, पैसिव में सब्जेक्ट के स्थान पे गया। इज लिखा गया क्योंकि लेटर सिंगुलर है, बीइंग लिखा गया, ये इज बीइंग हेल्पिंग वर्ब हो गया। और रिटन, रिटन वर्ब की थर्ड फॉर्म, पैसिव में हमेशा रिटन वर्ब की थर्ड फॉर्म। मोहन इधर आ गया, उसके पहले क्या लिखना पड़ा हमें, बाई, समझ रहे हैं ना।
दूसरा वाक्य, लड़कियाँ किताब पढ़ रही हैं। The girls are reading the book. The girls are reading the book. Next होगा इसका पैसिव, किताब लड़कियों द्वारा पढ़ी जा रही है। The book is being read by the girl. The book is being read by the girl. यहाँ पर दो बार इज लिखा गलत है, वो is being read by the girl. अगला है, बढ़ई एक कुर्सी बना रहा है। The carpenter is making a chair. The carpenter is making a chair. ये क्या है? एक्टिव है। पैसिव क्या बनेगा? एक कुर्सी बड़ कारपेंटर द्वारा बनाई जा रही है, बढ़ई द्वारा बनाई जा रही है। A chair is being made by carpenter. A chair is being made by the carpenter. Next है, वह फसल काट रहा है। He is cutting the harvest. Harvest means फसल। पैसिव क्या बनेगा? उसके द्वारा फसल काटी जा रही है। The harvest is being cut by him. The harvest is being cut by him. Next होगा, लड़के फुटबॉल का मैच खेल रहे हैं। The boys are playing the football match. The boys are playing the football match. ये एक्टिव है। पैसिव, फुटबॉल का मैच लड़कों द्वारा खेला जा रहा है। The football match is being played by the boys. The football match is being played by the boys. Football इधर आ गया। नेगेटिव का अभ्यास कर लेते हैं। मैं पुस्तक नहीं पढ़ रहा हूँ। I am not reading a book. I am not reading a book. Passive क्या बनेगा? पुस्तक मेरे द्वारा नहीं पढ़ी जा रही है। The a book is not being read by me. A book is not being read by me. Next है, वह अपनी गुड़िया से नहीं खेल रही है। She is not playing with her doll. She is not playing with her doll. Passive क्या होगा? उसकी गुड़िया उसके द्वारा नहीं खेली जा रही है या गुड़िया उसके द्वारा नहीं खेली जा रही है। Her doll is not being played by her. Her doll is not being played by her. Next होगा, गाय घास नहीं चर रही है, मतलब खा रही है, चरना उसको बोलते हैं ना। The cow is not grazing the grass. The cow is not grazing grass. Passive क्या बनेगा? गाय, सॉरी, घास गाय द्वारा नहीं चरी जा रही है। घास गाय द्वारा नहीं चरी जा रही है। पैसिव होगा, the grass are not being grazed by the cow. The grass are not being grazed by the cow. Next होगा, राम मैदान में क्रिकेट नहीं खेल रहा है। Ram is not playing cricket in the field. Ram is not playing cricket in the field. Passive क्या होगा? क्रिकेट मैदान में राम द्वारा नहीं खेला जा रहा है। इसका अनुवाद क्रिकेट से शुरू करेंगे ना। Cricket is not being played by Ram in the field. Cricket is not being played by Ram in the field. ये हो गया पैसिव। ठीक, देखो, वह बाजार से फल नहीं खरीद रहे हैं या खरीद रहा है, वह खरीद रहे हैं तो दे हो जाएगा। ठीक है, they are not buying fruit in the market. They are not buying fruit in the market. Passive क्या बनेगा? फल बाजार में उसके द्वारा नहीं खरीदा जा रहा है। फल बाजार में उसके द्वारा नहीं खरीदा जा रहा है। तो सबसे पहले फल लिखेंगे, fruits are not being purchased या बाट। बाई की थर्ड फॉर्म बाट होती है, परचेज मीन्स भी होता है खरीदना। Purchased by them in the market. अब इंट्रोगेटिव का अभ्यास हो जाए। इंट्रोगेटिव, क्या लड़कियाँ कमरे में निबंध लिख रही हैं? ये एक्टिव है। Are the girls writing an essay in the room? Are the girls writing an essay in the room? Passive क्या बनेगा? क्या निबंध लड़कियों द्वारा कमरे में लिखा जा रहा है? Is an essay, क्या एक निबंध, कहने का मतलब एन एसे इसलिए लिखा गया, एक निबंध लिख रही है ना। Is an essay being written in the room by the girls. Is an essay being written in the room by the girls. क्या सूर्य पेड़ को जला रहा है, अर्थात गर्मी से, बहुत ज़्यादा गर्मी, क्या बनेगा? Is the sun burning the tree. Is the sun burning the tree. ये एक्टिव है। पैसिव क्या होगा? क्या पेड़ सूर्य द्वारा जलाए जा रहे हैं? Is tree being burned by the sun. Is tree being burned by the sun. इसका आप उससे बात क्यों कर रहे हो? Why are you talking with him. Why are you talking with him, to him दोनों सही है। ठीक है, पैसिव क्या बनेगा? उससे बात क्यों किया जा रहा है आपके द्वारा, ये भी लिख सकते हैं, आपके द्वारा उससे बात क्यों किया जा रहा है। Why is he being taught by you. Why is he being taught by you. Next, आप कमरे में क्या कर रहे हो? What are you doing in the room. Active हो गया। पैसिव, आपके द्वारा कमरे में क्या हो रहा है, मतलब क्या किया जा रहा है। What is it being done in the room by you. What is it being done in the room by you. बच्चा कितना दूध पी रहा है? एक्टिव है। How much milk is the child drinking. How much milk is the child drinking. Passive, कितना दूध बच्चे द्वारा पिया जा रहा है।
How much milk is being drunk by the child. How much milk is being drunk by the child. अब कुछ मिश्रित वाक्यों का अभ्यास करते हैं, मिसलेनियस। वह क्या लिख रहा है? What is he writing. What, what is he writing. Passive क्या बनेगा? उसके द्वारा क्या लिखा जा रहा है। What it is. जब ऑब्जेक्ट नहीं मिलता है ना तो इट को हम ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। What it is being written by him. What it is being written by him. Next, तुम क्या कर रहे हो? What are you doing. तुम क्या कर रहे हो? What are you doing. Passive, तुम्हारे द्वारा क्या किया जा रहा है? What is it being done by you. What is it done by is, what is it being done by you. अठारहवां वाक्य, चपरासी घंटी नहीं बजा रहा है। The peon is not ringing the bell. Passive क्या होगा? चपरासी द्वारा घंटी नहीं बजा रहा है, बजाई जा रही है। The bell is not being, the bell is not being rung by the peon. Rung by the peon. The bell is not being rung by the peon. माता जी रामायण पढ़ रही हैं। The mother is reading Ramayana. The Ramayana लिखा जाना चाहिए था। इसका पैसिव क्या होगा? रामायण माता जी द्वारा पढ़ी जा रही है। The Ramayana is being read by the mother. The Ramayana is being read by the mother. यह कौन पढ़ रहा है? यह कौन पढ़ रहा है? Who is, sorry, यह कौन पढ़ा रहा है, ये है वाक्य। Who is teaching it, इसका पैसिव बनेगा। यह किसके द्वारा पढ़ाया जा रहा है? By whom is it being taught. यह किसके द्वारा पढ़ाया जा रहा है? By whom is it being taught. 21 number, तुम किसे पढ़ा रहे हो? Whom are you teaching. Passive होगा, तुम्हारे द्वारा कौन पढ़ाया जा रहा है? Who are being taught by you. Who are being taught by you. मुझे भाषण समझ में नहीं आ रहा है। I am not understanding the speech. I am not understanding the speech. भाषण मेरे द्वारा नहीं समझा जा रहा है। The speech is not being understood by me. The speech is not being understood by me. Ram का भाई छाता खरीद रहा है। Rama's brother is buying an umbrella. Passive क्या बनेगा? राम छाता राम के भाई द्वारा खरीदा जा रहा है। An umbrella is being brought या sorry bought by Rama's brother. An umbrella is being bought by Rama's brother.
An umbrella is being bought by Rama's brother. तुम क्या लिख रहे हो? What are you writing. तुम क्या लिख रहे हो? What are you writing. Passive क्या बनेगा? तुम्हारे द्वारा क्या लिखा जा रहा है? What is it being written by you. What is it being written by you. Next वाक्य, वह मेरी कहानी कह रही है। She is telling my story. Passive क्या बनेगा? मेरी कहानी उसके द्वारा कही जा रही है। My story is being told by her. My story is being told by her. Thanks. Channel education highway, I am Satyaprakash Shukla.